नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से बाजू की कटिंग, वो भी दो तरीके से दो बाजू की कटिंग करेंगे हम। यहाँ पे छोटी और बड़ी बाजू काटेंगे और जो बाजू आपकी छोटी पड़ती है वो भी आपको बताएंगे कि आप लोग किस तरीके से काटते हैं तो बाजू छोटी हो जाती है और किसी किसी की बाजू बड़ी हो जाती है और झोल भी आती है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमने Blouse को तैयार कर लिया है, तो इसकी कटिंग करेंगे बाजू की और हम इसकी Stitching भी बताएंगे आपको किस तरीके से हमें जोड़ना है। तो देखिए सबसे पहले जैसे हमारे पास ये कपड़ा बचा है, हमें ये कपड़े की चौड़ाई देखनी है। अब देखिए कपड़ा हमारा ये डबल है और यहाँ पे हमारे जो कपड़े की चौड़ाई है वो है साढ़े सत्रह इंच। तो देखिए यहाँ पे हमें अपने आर्महोल की चौड़ाई का नाप लेना है। देखिए इस तरीके से हम नाप लेंगे, साढ़े नौ इंच आ रहा है, यानी कि हमें इसका डबल करेंगे तो उन्नीस इंच होना चाहिए कपड़ा। साढ़े नौ इंच का हम डबल करेंगे, उन्नीस इंच होना चाहिए। देखिए इस तरीके से। और हमारा एक कपड़ा है वो साढ़े सत्रह इंच है, तो यहाँ पे हमने डबल लिया है दोनों बाजू के लिए। कपड़े को हम एक बार और डबल करेंगे। अब देखिए डेढ़ इंच हमें लेना है यहाँ पे तुरपाई के लिए, अंदर की साइड दबाएंगे और यहाँ से हमें अपनी बाजू की लंबाई लेनी है। तो हम यहाँ पे अपनी बाजू की लंबाई चार इंच की रखेंगे, तो साढ़े चार इंच पे हम निशान लगा लेंगे। अब ध्यान रखना है हमें, ये बंद वाली साइड है हमारी और यहाँ पे हमारे खुले वाले पार्ट हैं। यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच। इसको देखिए हमें ऊपर की साइड इस तरीके से लेके जाना है। यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको भी अलग करेंगे। अब देखिए कुछ लोग आगे का पार्ट काटते हैं, तो देखिए आगे का जो कटिंग है वो हम यहाँ पे आधा इंच आगे का जो पार्ट है हमारा जो Blouse का, उसमें हम आपको बताते हैं आधा आधा इंच काट के। तो हमें बाजू की कटिंग नहीं करनी है, इसी तरीके से हम इसको जोड़ेंगे। ये तो हो गई हमारी चार इंच की बाजू, चार इंच की हो जाएगी। अब हम आपको थोड़ी बड़ी बाजू बताएंगे। तो सबसे पहले जैसे हमारे आगे पीछे के पार्ट हैं वो निकालेंगे और यहाँ पे कपड़े को भी हमें डबल करके रखना है। अब यहाँ पे हैवी चेस्ट का Blouse है और बाजू में जो झोल आती है वो क्यों आती है वो भी बताएंगे। अब जैसे हमारी बयालीस चेस्ट है तो हम इक्कीस इंच पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद तीन इंच लेंगे सिलाई के लिए कपड़ा अलग से। तो देखिए कपड़े को हमने छोटा बड़ा कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे हम छः इंच शोल्डर रखेंगे और छः इंच रखेंगे Armhole.
अब देखिए यहाँ पे हम गले की चौड़ाई ढाई इंच की रखेंगे क्योंकि हमें गोल गला बनाना है। गले की लंबाई सात इंच। मेन चीज़ हमारी बाजू की कटिंग है। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो कपड़े की चौड़ाई वो देखेंगे कितनी है। अब देखिए यहाँ पे हमारे जो कपड़े की चौड़ाई है वो है सत्रह इंच, कपड़े की लंबाई है तेरह इंच। तो देखिए इसमें से भी हम बाजू को अपनी को कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने कपड़े को डबल कर लिया है और यहाँ पे लेंगे हम चार इंच और छः इंच हमारे आरोमल है और कपड़े की चौड़ाई है सत्रह इंच। अब देखिए हमने कटिंग का निशान लगा लिया और एक बार और इस तरीके से रखेंगे, ऐसे भी रख के हम कटिंग करेंगे। तो देखिए ऐसे भी आना चाहिए हमारा, ये आ जाएगा। यहाँ पे जुड़ा हुआ है, बराबर कर लेंगे क्योंकि इसको अंदर की साइड दबाएंगे। और बाजू की लंबाई हम अपनी रखेंगे कम से कम ग्यारह इंच की। और अगर इसकी चौड़ाई कम रहेगी तो यहाँ पे टुकड़े हैं, इनको जोड़ेंगे, ऐसे रखेंगे इनको, तो यहाँ से चौड़ाई बढ़ जाएगी। देखिए कितनी दस इंच हो रहा है। तो सबसे पहले हमें अपने Blouse को तैयार करना है, उसके बाद हम बाजू आपको जोड़ के बताएंगे। अब देखिए इस तरीके से हम बाजू को रखेंगे तो यहाँ पे देखिए इसकी चौड़ाई कम पड़ रही है, तो फिर हम ये टुकड़ों को भी जोड़ेंगे। और अब मैं आपको इसकी Stitching बताती हूँ।
अब देखिए हमने यहाँ पे पूरा Blouse तैयार कर लिया है, गले में भी पट्टी लगा ली है और यहाँ पे हमने प्लेटें भी डाल ली हैं। अब हमें बाजू लगानी है। तो सबसे पहले देखिए हमें यहाँ से थोड़ी सी सिलाई खोलनी है, जितनी भी हम, जैसे हम यहाँ पे एक या डेढ़ इंच सिलाई को खोल लेंगे और फिर हम यहाँ पे बाजू को लगाएंगे। अब ये बाजू है तो देखिए यहाँ पे मैंने नीचे की साइड सिलाई लगा ली और इसके चार टुकड़े हैं। तो यहाँ पे जैसे हम इसको जोड़ेंगे तो चौड़ाई बढ़ जाएगी, लेकिन उससे पहले हम इसको नापेंगे। यहाँ पे हमें ऐसे रख के इसको नापना है। तो देखिए यहाँ पे बाजू आ रही है, तो लगा के देखते हैं। जब हमारे Armhole में बाजू आ जाएगी तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि अगर हम उन टुकड़ों को लगा लेंगे फिर झोल आती है। अगर हम बाजू की चौड़ाई भी ज़्यादा रखते हैं तो झोल आती है।
तो देखिए बाजू को हम थोड़ा सा हल्के हाथ से ऐसे रखते जाएंगे आर्महोल के ऊपर। अब देखिए यहाँ पे हमने बाजू को भी लगा लिया, देखिए बराबर आ गई बाजू। अब हमें ये देखना है, देखिए जी ये चौड़ाई है ना, अगर यहाँ पे हम ज़्यादा चौड़ाई रखेंगे फिर यहाँ पे झोल आएगी, यहाँ पे ढीला ढीला हो जाता है। तो जैसे मैंने कटिंग बताई उसी तरीके से कटिंग करें। और देखिए चौड़ाई अगर कपड़े की कम है तो भी आ जाएगी। तो देखिए आप लोग पहले कॉटन के कपड़े पे Blouse बनाना सीखें और उसको बाजू को भी जोड़ें और गले में जो तुरपाई हम करते हैं वो भी आप कॉटन के कपड़े पे ही सीखेंगे जब ही आएगा। अगर आप सिल्की कपड़ा लेंगे फिर थोड़ी उसमें झोल आती है, तो आप लोग पहले कॉटन के कपड़े पे लगाना सीखें बाजू और Blouse की Stitching. तो देखिए यहाँ से हम ऐसे करके सिलाई लगा लेंगे। जैसे हमारी जो मोरी है उतना ही हमें निशान लगाना है। तो यहाँ पे जैसे हमारी बारह इंच की मोरी है। अब देखिए यहाँ पे जो ज़्यादा कपड़ा है वो काट लेंगे। अब देखिए कितने अच्छे से हमारी ये बाजू लग गई। तो देखिए यहाँ पे मैंने गले में जो पट्टी लगाई है, अगर आप चाहें तो इस पर कच्ची सिलाई भी लगा सकते हैं इस तरीके से ऐसे। तो जो कॉटन का कपड़ा होता है वो अच्छे से दब जाता है। तो जब भी तो मैं आपको बोल रही हूँ कि आप लोग सबसे पहले अगर आप नए हैं तो कॉटन के कपड़े पे ही Stitching करना सीखें, क्योंकि कॉटन के कपड़े पे ही सफाई आती है। तो इसी तरीके से हम अपनी जो छोटी वाली बाजू है वो भी लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे जैसे हमारी छोटी बाजू है तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हम पहले एक सिलाई लगा लेंगे ऐसे करके, बाद में तुरपाई करेंगे। अब देखिए जैसे हमारे आगे पीछे के पार्ट हैं, Blouse हमारा तैयार है। और यहाँ पे हम थोड़ी सी सिलाई खोल लेंगे, एक या डेढ़ इंच। अब देखिए हमें ऐसे करके रख, पहले नापना है इस तरीके से। अब देखिए ये भी चौड़ाई बराबर आ रही है।
अब देखिए हमने ये बाजू लगा ली। अब इसके बाद जैसे हमारी ये मोरी है वो बारह इंच है, तो हम यहाँ पे छः इंच पे ऐसे निशान लगाएंगे और जो हमारा फिटिंग का सिलाई है उसमें हम ऐसे जोड़ देंगे। अब देखिए बाजू लग के तैयार है। जो सफाई है ना वो देखिए यहाँ से झोल भी नहीं है। तो अगर कपड़े की चौड़ाई है तो भी हम लगाने की कोशिश करें, और जब लगे कि नहीं इसमें से नहीं आ रही है बाजू, जब हम यहाँ पे टुकड़े लगाएं। तो देखिए ये हमारी छोटी बाजू लग के तैयार है। और देखिए कॉटन का कपड़ा है तो देखिए मैंने गले पे भी तुरपाई की है, तो कितने अच्छे से गला तैयार हुआ है। तो जब भी मैं आपको बोलती हूँ कॉटन के कपड़े पे आप Stitching सीखें। यहाँ पे देखिए ये बड़ी बाजू है हमारी। तो यहाँ पे देखिए हमारी ये दोनों बाजू लग के तैयार है। अगर आप लोग कुछ सीखना चाहते हैं या पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपके सारे कमेंटें पढ़ती हूँ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए प्लीज़, आप लोग हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप पे गले की पाइपिंग नहीं आती है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में जाके ज़रूर देखें। गले को मैंने कई तरीके से तैयार किया है, बहुत ही आसान और सरल तरीके से बताया है। और जो लोग सिलाई सीखना चाहते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।